This is Kuldeep Lodhi from Exam Select. I hope you are doing good. आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं history सीरीज, जो कि होगी आपके किसी भी एग्जाम के लिए। आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये history सीरीज आपके लिए मस्ट है देखना। आप इस सीरीज को देखने के बाद history का कोई भी क्वेश्चन होगा आप उसको बेशक आंसर कर पाएंगे विद इन मिनट्स में। हम history को किस तरीके से पढ़ेंगे ये हम देख लेते हैं। पहले हम कवर करेंगे ancient history, ancient history को कवर करेंगे, फिर कवर करेंगे मेडिवल history, उसके बाद कवर करेंगे मॉडर्न history. ये तीनों पार्ट हम कवर करेंगे history में, जो कि आपके हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं। हर एक पार्ट को फुल डिटेल के साथ कवर किया जाएगा। हर एक पार्ट में डिटेल इनफ होगी जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, कहीं और ना जाना पड़े आपको। इस तरीके से ये लेक्चर सीरीज बनाई जा रही है। इस सीरीज में आपको जो कंटेंट दिया जा रहा है वो पेड सीरीज के लिए होता है। इतना अच्छा कंटेंट आपको फ्री में कोई नहीं देगा। ये सारे कंटेंट आपको पेड कोर्सेज में मिलते हैं। अगर आप history में पकड़ बनाना चाहते हैं अपनी, तो आपको ये सीरीज मस्ट है देखना। ये history आपके लिए वंडरफुल साबित होगी। अगर आप upsc, mppsc, upsc, upsc, किसी भी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी आप जॉब की तैयारी कर रहे हैं और जिसमें history पूछी जाती है, ये history सीरीज उसी एग्जाम के लिए बनाई गई है। इसमें आपको फुल डिटेल मिलेगी, फुल एक्सप्लेनेशन के साथ इस history सीरीज को कवर किया गया है। सो मेक श्योर कि आप ये कोर्स, ये सीरीज फ्री में जो अवेलेबल है यूट्यूब पे, आप इसे पूरी तरीके से देखें। सो या स्टार्ट करते हैं history के लेक्चर फर्स्ट को, जिसमें हम पढ़ेंगे history में ancient history को, और ancient history में हम पढ़ेंगे Chronology और सोर्सेस को। सो Chronology और सोर्सेस को आज के हम लेक्चर में कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं history का लेक्चर फर्स्ट, Chronology और सोर्सेस। Chronology में आप देखिए कि किस तरीके से टर्म्स आपको देखने को मिलते हैं। Chronology में आपको टर्म देखने को मिलेंगे जैसे कि B C, B C E, C, B P, A D और सी ई। पहले हम क्या था, जो भी ओल्ड बुक्स हैं उनमें आपको देखने को मिलेगा बिफोर क्राइस्ट। बिफोर क्राइस्ट यानी कि जीसस की बर्थ से पहले, जीसस जब पैदा हुए थे उनसे पहले का जो समय होता है उसे हम कहते हैं बीसी, यानी कि बिफोर क्राइस्ट। जीसस जो एक धर्म से जुड़े हुए हैं उसे क्या कहते हैं, क्रिश्चियन धर्म। क्रिश्चियन धर्म से ये जुड़े हुए हैं, इसीलिए इसको सेक्युलर करने के लिए, इस टर्म को सेक्युलर करने के लिए किसी एक धर्म से ना जोड़कर इसे टर्म दी गई है बीसीई, यानी कि बिफोर कॉमन एरा। अब जो भी आपको बुक्स में देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा बीसीई। ओके, तो अगर आपको कहीं बीसी और बीसीई में कंफ्यूजन हो तो आप समझिए कि दोनों एक ही हैं, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। बीसी और बीसीई दोनों एक ही हैं। पहले इसका मतलब था बिफोर क्राइस्ट, अब हो गया है बिफोर कॉमन एरा। ओके, सी का मतलब होता है सिरका, सिरका का मतलब होता है अप्रॉक्स। अगर आपको किसी चीज़ की डेट नहीं पता है तो आप लिखते हैं सिरका, जैसे सिरका 728, सिरका 700, सिरका 2021, समझ गए आप। इसमें आप लिखेंगे अप्रॉक्स डेट जो आपको पता होती है। बीपी का मतलब होता है बिफोर प्रेजेंट, बिफोर प्रेजेंट आपको पता होना चाहिए बीपी का मतलब होता है। कुछ इस तरीके से आपको ये जो टाइम है वो देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप मानिए ये है जीसस की बर्थ। इधर आपको असेंडिंग ऑर्डर में देखने को मिलेंगे नंबर, जैसे कि ईयर 100 है, फिर 200 ईयर है, ये आपको 200 B C, 100 B C, 300 B C. इसमें क्या है, बड़ा नंबर आपको लेफ्ट में देखने को मिलेगा और छोटा नंबर आपको राइट में देखने को मिलेगा। कुछ इस तरीके से आपके नंबर चलेंगे, बड़ा छोटा फिर छोटा, और ये धीरे धीरे ये जीरो पे आ जाएगा। लेकिन आपको जो एडी में ये, ये आपका टाइम होगा बीसी में और ये आपका टाइम होगा एडी में। एडी में जो आपको टाइम देखने को वो मिलेगा वो मिलेगा जैसे कि 100, 200, 300, ये आपका होगा असेंडिंग ऑर्डर में, यानी कि लेफ्ट में आपका छोटा नंबर, राइट में आपका बड़ा नंबर। बीसी में क्या होता है, राइट में आपका छोटा नंबर और लेफ्ट में आपका बड़ा नंबर। समझ गए आप। ये आपको एडी में ऐसे टर्म देखने, ये आपको एडी में इस तरीके से ईयर्स देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, टाइम ऐसा जाता है, यहाँ पे भी टाइम ऐसा ही जाता है, यानी कि टाइम इधर से शुरू हुआ और ऐसे आगे जाता है। यहाँ पे भी सेम टू सेम टाइम शुरू हुआ और ऐसे आगे जा रहा है। लेकिन क्या होता है, यहाँ पे जो ईयर्स है उसका नंबर यहाँ पे बड़ा होगा और यहाँ पे नंबर छोटा होगा, लेकिन इसमें यहाँ पे छोटा नंबर होगा लेफ्ट में और राइट में आपको बड़ा नंबर देखने को मिलेगा। कुछ अंतर नहीं है, बस नंबर की प्रॉब्लम है, वरना टाइम तो आपका एक ही डायरेक्शन में हमेशा आगे बढ़ता है। टाइम आपका कभी भी आगे पीछे नहीं होने वाला, ये टाइम हमेशा आगे ही जाता है। फिर आपको टर्म देखने को मिलेगी एडी। एडी का मतलब होता है एनो डोमिनी। इसे भी सेक्युलर करने के लिए जो टर्म दी गई है वो है सी, यानी कि कॉमन एरा। तो अभी जो आपको नई जो बुक्स मिलेंगी उनमें आपको देखने को मिलेगा बी सी ई और सी ई, और आपको देखने को मिलेगा सी और बी पी। ओके, सी यानी सिरका, बी पी यानी कि बिफोर प्रेजेंट। तो ये आपको Chronology की टर्म्स आपको कंफर्म हो गई होंगी कि किस तरीके से आपको देखने को मिलेंगी, तो ये आपको इनमें कंफ्यूज नहीं होना है। अब आपको एक क्वेश्चन मैं देने वाला हूँ। एक क्वेश्चन आप बताइए, अगर किसी का बल जन्म होता है 300 बीसी में, अगर किसी का जन्म होता है तो 220 बीसी में उसकी क्या एज होगी, कितनी एज होगी इसकी। और एक क्वेश्चन और बताइए आप मुझे कि अगर किसी का जन्म होता है 200 बीसी में तो 200 एडी में उसकी कितनी एज होगी? तो ये मुझे आप बताइए, दोनों सॉल्व करके आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। अच्छे से समझ लेते हैं। ये देखिए आप, यहाँ पे है आपकी ईयर जीरो, ये बिल्कुल बीच में आपको मिलेगी जीरो ईयर, इसके राइट में मिलेगी वन, ये होगी आपकी एडी के लिए और ये होगी आपकी बीसी यानी कि बिफोर कॉमन एरा के लिए। यहाँ पे वन से शुरू होता है। अब ये देखिए आपको इधर असेंडिंग ऑर्डर में नंबर बढ़ते देखने को मिलेंगे, वन से फाइव हंड्रेड, फिर वन थाउजेंड, फिफ्टीन हंड्रेड और टू थाउजेंड, इस तरीके से आपके असेंडिंग ऑर्डर में बढ़ रहे हैं। एडी में भी आपके असेंडिंग ऑर्डर में, लेकिन इसमें क्या होगा, जो नंबर होगा वो, जो नंबर होगा वो राइट में होगा और बीसी में क्या था, जो नंबर बड़ा था वो था लेफ्ट में। यहाँ पे क्या था, आपका बड़ा नंबर लेफ्ट में था, यहाँ पे आपका बड़ा नंबर राइट में है। ओके, तो यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर में कुछ इस तरीके से नंबर बढ़ रहे हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके से नंबर आपके बढ़ रहे हैं। ये आप समझ गए। बीसी में आपके कुछ इस तरीके से नंबर बढ़ेंगे, एडी में इस तरीके से। तो आपको बिफोर क्राइस्ट का मतलब समझ में आया होगा कि जो जीसस की बर्थ के पहले का टाइम है उसे कहते हैं हम बिफोर क्राइस्ट यानी कि बीसीई। बीसीई का मतलब बिफोर कॉमन एरा। और जो जीसस के जन्म के बाद का जो समय है उसे कहेंगे हम सी यानी कि कॉमन एरा। ये आप समझ गए, कोई कंफ्यूजन नहीं। कुछ आप क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, उससे आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। आप बताइए हंड्रेड ए डी और हंड्रेड बी सी में, हंड्रेड ए डी और हंड्रेड बी सी में आपको कितना अंतर देखने को मिल रहा है, कितने साल का अंतर है, ये आप क्वेश्चन बताइए। थ्री हंड्रेड बी सी में अगर किसी का जन्म होता है तो उसकी उम्र हंड्रेड एंड टेन बी सी में कितनी होती है, ये आप क्वेश्चन करके बताइए। अगर किसी का जन्म पंद्रह सौ बीसी में होता है तो उसका जन्म पंद्रह सौ, सॉरी उसकी मृत्यु पंद्रह सौ एडी में होती है, तो इसमें कितने ईयर्स का गैप है, कितने ईयर्स होते हैं पंद्रह सौ बीसी से पंद्रह सौ एडी में आपके कितने ईयर्स होंगे टोटल। अब आप ये बताइए सेवन फिफ्टी बीसीई पहले आएगा या फिर सेवेंटी सीई, ये क्वेश्चन आप सॉल्व करके बताइए, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए चारों के आंसर, और आपकी पूरी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। इनको आप सॉल्व कीजिए, बिल्कुल आपको सॉल्व करना है और मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करना है, तभी जाके आपका डाउट क्लियर हो पाएगा। आपको इनको सॉल्व तो करना ही है। आगे देखते हैं। अब आप बताइए सेंचुरी के बारे में आप क्या जानते हैं। सेंचुरी कितने साल की होती है? सेंचुरी होती है आपकी hundred years. Hundred years equal to one century. पता ही होगा आपको, नहीं पता तो आपने अभी देख लिया। वन सेंचुरी का मतलब होता है हंड्रेड ईयर्स। अब बीसीई में आप किस तरीके से सेंचुरी देखते हैं और सीई में आप किस तरीके से सेंचुरी देखते हैं, ये हम देखेंगे अभी। अगर आपका टाइम होता है हंड्रेड बीसी यानी कि one B C E to hundred B C E, इस ये कौन सी सेंचुरी होगी आपकी? ये होगी आपकी फर्स्ट सेंचुरी।
थ्री हंड्रेड बीसी और two hundred BC, two hundred BC से थ्री हंड्रेड बीसी तक आपकी कौन सी सेंचुरी होगी? ये होगी आपकी थर्ड सेंचुरी। कौन सी शताब्दी होगी ये? ये होगी आपकी थर्ड शताब्दी। ओके, ऐसे ही आपका सेवन हंड्रेड बी सी ई और सिक्स हंड्रेड बी सी ई, तो सिक्स हंड्रेड बी सी से सेवन हंड्रेड बी सी में आपकी कौन सी सेंचुरी होगी? ये होगी आपकी सेवन्थ सेंचुरी। ओके, समझ गए आप? कोई कंफ्यूजन नहीं? सी में आप किस तरीके से देखते हैं? अगर वन सी ई से शुरू होता है कोई टाइम और हंड्रेड सी ई पे जाता है तो ये होगी आपकी फर्स्ट सेंचुरी। थ्री हंड्रेड सी से अगर आपका टाइम जाता है फोर हंड्रेड तक सी ई तक, तो ये होगी आपकी फोर्थ सेंचुरी। ऐसे ही seven hundred B C, sorry C E से अगर आपका टाइम एट हंड्रेड सी ई होता है तो होगी आपकी ये एट्थ सेंचुरी। और अभी जो आपकी सेंचुरी चल रही है वो है टू थाउजेंड से ट्वेंटी वन हंड्रेड, ये होगी आपकी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी। ओके, यानी कन्फ्यूजन नो कन्फ्यूजन ना, आपको क्लियर हो गया होगा। ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। Chronology आपको काफ़ी आसानी से समझ में आ गई होगी, नहीं आई है तो आप इसको रिपीट मोड में एक बार देख लीजिए। अब हम देखेंगे इंडियन हिस्ट्री में Chronology. इंडियन हिस्ट्री को हम किस तरीके से पढ़ने वाले हैं इसके बारे में हम देखेंगे। एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न, ये तीन पार्ट में हमारी इंडियन हिस्ट्री को डिवाइड किया गया है, जिसमें कि हम पहले पढ़ेंगे इंडियन, सॉरी पहले हम पढ़ेंगे ancient history के बारे में, फिर पढ़ेंगे मेडिवल हिस्ट्री के बारे में और फिर हम पढ़ेंगे मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में। तीन पार्ट में हमारी इंडियन हिस्ट्री को डिवाइड किया गया है, तीन पार्ट में हमें पढ़ना है। पहला होगा हमारा ancient history, दूसरा मेडिवल हिस्ट्री और तीसरा होगा आपका modern history. Okay, any confusion? No confusion? Okay, तो इसी तरीके से हम कवर करने वाले हैं। पहले हम कवर करेंगे आपकी मॉडर्न हिस्ट्री, हमारी मॉडर्न हिस्ट्री हम सॉरी पहले हम कवर करेंगे ancient history. ओके, अब देखेंगे हम एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री के सोर्सेस, कौन-कौन से सोर्सेस हैं इंडियन हिस्ट्री के लिए, ये हम देखते हैं। पहला आपको देखने को मिलेगा आर्कियोलॉजिकल और दूसरा है हमारा लिटरेरी। आर्कियोलॉजिकल यानी कि आप किसी भी चीज़ की खुदाई करके आपको जो चीज़ें मिली हैं उन ऑब्जेक्ट को आप पता लगाते हैं रेडियो कार्बन एक्टिविटी से कि ये कितने साल पुराना है, कौन सी ये सिविलाइजेशन से बिलोंग करता है। और लिटरेरी सोर्सेस में आप देखेंगे कि इसमें आपको टेक्स्ट बुक देखने को मिलेंगी, जो भी आपका साहित्य है, जो बुक्स लिखी गई हैं, उसमें आपको जो जो टेक्स्ट देखने को मिला है उससे आप पता करते हैं कि ये किस टाइम का है, कौन सी चीज़ें बताई गई हैं। ये जो लिटरेरी सोर्सेस हैं इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा डेप्थ में चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो आर्कियोलॉजिकल और लिटरेरी सोर्सेस के बारे में हम देखेंगे। आर्कियोलॉजिकल जो आपके सोर्सेस हैं उसमें आपको देखने को मिलेगा एक्सकेवेशन, यानी कि इसमें आप खुदाई करते हैं। एक किसी भी ग्राउंड की आप खुदाई करेंगे, वहाँ पे आपको जो ऑब्जेक्ट मिलेंगे आप उनकी रेडियो कार्बन डेटिंग करेंगे, उससे आप पता करेंगे कि ये ऑब्जेक्ट कितने साल पुराना है, कौन सी सिविलाइजेशन से बिलोंग करता है। तो ये सारी चीज़ें आप एक्सकेवेशन से पता करते हैं। इंस्क्रिप्शन मतलब कि अब जैसे पहले के टाइम पे क्या था, अगर कोई सिक्के चलते थे तो उन पे सील बनी होती थी, कुछ लिखा होता था। अगर कोई पाम लीव्स होती थी उन पे कुछ लिखा होता था, पिलर्स पे कुछ लिखा होता था, तो वो क्या चीज़ थी, वो लिखी हुई, वो कौन से टेक्स्ट, वो क्या बताते हैं हमें, ये चीज़ें होती हैं हमारी इंस्क्रिप्शन। फिर न्यूमिस्मेटिक, न्यूमिस्मेटिक में आप देखेंगे सिक्के। सिक्के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी सभ्यता के बारे में ज़्यादा जानने के लिए, क्योंकि इससे हमें क्या-क्या पता चलता है कि अगर बहुत ज़्यादा अगर नंबर्स में सिक्के हैं तो बहुत ट्रेड प्रॉस्पेरिटी थी, यहाँ पे ट्रेड बहुत ज़्यादा होती थी। अगर इन पे किसी की अगर पिक्चर है तो वो उसका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस था, जैसे राजा की पिक्चर है तो राजा को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता था उस टाइम पे। अगर एनिमल्स की अगर इमेज है तो बहुत ज़्यादा एनिमल्स को इम्पोर्टेंस दिया जाता था उस टाइम पे। भगवान की अगर इमेज है तो भगवान को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता था। सिक्के हमें बहुत सारी चीज़ें बताते हैं। तो ये हम देखेंगे आर्कियोलॉजिकल में। एक्सप्लोरेशन में भी आपका वही आ जाएगा, एक्सकेवेशन टाइप में, यानी कि आप किसी चीज़ को एक्सप्लोर करते हैं। लिटरेरी सोर्सेस में आपका रिलीजियस सोर्सेस आएंगे, यानी, यानी कि जो धार्मिक टेक्स्ट लिखे गए हैं उनमें आपको चीज़ें देखने को मिलेंगी कि अगर धार्मिक कोई चीज़ लिखी गई है तो वो क्या उसमें बताया गया है, किस सभ्यता से उसमें जुड़ाव महसूस किया जा रहा है। फिर नॉन रिलीजियस यानी कि कुछ बुक्स ऐसी हैं जो कि राज्य के बारे में लिखी गई हैं, ऑटोबायोग्राफी लिखी गई हैं, तो वो चीज़ें क्या-क्या बताती हैं ये आप नॉन रिलीजियस में देखेंगे। फॉरेन अकाउंट्स में आप देखेंगे कि जो देश के बाहर के जो लोग हैं, जो विदेशों से जो लोग आते हैं, ट्रैवलर आते हैं, स्कॉलर्स आते हैं, वो हमारे देश में आते हैं, यहाँ पे रहते हैं एक दो साल, और फिर वो अपने यहाँ जाकर बुक्स लिखते हैं और उसमें इंडिया के बारे में जो लिखते हैं, हमारे भारत देश के बारे में जो लिखते हैं, उससे हमें क्या होता है, बहुत सारी लिंक मिलती है। अगर कोई थ्री हंड्रेड बी सी में आता है और उस टाइम पे उस वो चीज़ें लिखता है कि भारत देश में ये चीज़ें चल रही थी उस टाइम पे, तो हमें पता चलता है कि हाँ एक्चुअली में ये चीज़ें चल रही थी। फिर हम उसे देखते हैं आर्कियोलॉजिकल तरीके से कि हाँ इस टाइम पे क्या चल रहा था, तो हम कहीं ना कहीं यहाँ पे लिंक हमें मिल जाती है कि ये फॉरेन ट्रैवलर्स भी अगर ये चीज़ें बता रहे हैं तो हाँ ये चीज़ें उस टाइम पे हो रही थी। तो ये देखें हमने कि आपको सोर्सेस दो तरीके से पढ़ने, एक आर्कियोलॉजिकल, दूसरा है लिटरेरी। आर्कियोलॉजिकल में आप पढ़ेंगे excavation, inscriptions, numismatics, explorations. Literary में आप देखेंगे religious, non religious, foreign accounts and other literature. Other literature में जो आपकी मिसलेनियस बुक्स होती हैं उनको हम देखेंगे। ओके, आर्कियोलॉजिकल एक्सप्लोरेशन जो है, यानी कि जो एक्सकेवेशन है, वो ओपन किए जाते हैं ग्रेट लैंडस्केप पे, यानी कि बहुत बड़े एरिए पे आप आर्कियोलॉजिकल एक्सप्लोरेशन करते हैं। क्यों? क्योंकि आपको न्यू इन्फॉर्मेशन पता करनी है। अब जो आप देखेंगे हड़प्पा सिविलाइजेशन है, उसको बहुत बड़े लैंडस्केप पे एक्सकेवेशन किया गया है उसके लिए, तो तभी जाके तो हमें पता चला कि इतना बड़ा शहर है, ये चीज़ें यहाँ पे ग्रेट बात है, ग्रीनरी भी थी, सिटाडेल था, तो ये सारी चीज़ें आपको कैसे पता चलती हैं? एक्सकेवेशन से। आप बहुत बड़े एरिए पे एक्सकेवेशन करते हैं, उससे आपको नई नई इन्फॉर्मेशन मिलती है किसी भी सभ्यता के बारे में। Excavation is a process of digging, यानी कि खुदाई की एक प्रोसेस को हम कहते हैं एक्सकेवेशन। अब एक्सकेवेशन का मतलब ये नहीं है कि आपने कहीं भी खुदाई कर दी कि नॉन सिस्टमेटिक तरीके से भी कर दी, नहीं। एक्सकेवेशन होता है पूरा सिस्टमेटिक तरीके से, सिस्टमेटिक तरीके से आपका ये पूरा काम करता है। यानी कि आप पहले करेंगे, ये देखिए आप पहले ही इन्होंने क्या किया, एक बॉक्स बनाया, फिर उसमें धीरे धीरे से कटाई शुरू की, फिर धीरे धीरे से ये ब्रश से साफ़ करेंगे, धीरे धीरे इसको रिफाइन करेंगे, तब जाके पता चलेगा। अगर ये हार्ड टूल्स यूज करेंगे तो जो चीज़ है वो मिटी जाएगी, जो ऑब्जेक्ट आपको मिलने वाला है वो तो मिट ही जाएगा। तो बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको सिस्टमेटिक तरीके से डिगिंग करनी होती है और ग्राउंड की जो मिट्टी है वो धीरे धीरे हटाई जाती है। ये नहीं कि आपने हार्ड टूल्स यूज किए और, और सब चीज़ें बिगाड़ दी, नहीं। Excavation is a systematic process of digging. So ये बहुत अच्छे तरीके से करनी पड़ती है, बहुत सिस्टमेटिक, बहुत अच्छे ढंग से करनी पड़ती है। ये देखिए आप कितने अच्छे तरीके से ये देखिए एक एक चीज़ को हटा रहे हैं, सफाई कर रहे हैं। ये देखिए सफाई, ब्रश से सफाई कर रहे हैं जिससे कि ये ऑब्जेक्ट के बारे में पता लग सके, ये आर्ट के बारे में पता लग सके कि ये क्या चीज़ है। तो ये देखिए कितने अच्छे तरीके से कर रहे हैं। तो ये सिस्टमेटिक तरीका होता है एक्सकेवेशन का। अब आपको कोई अगर ऑब्जेक्ट मिलता है, अगर एक्सकेवेशन में अगर आपको कोई ऑब्जेक्ट मिलता है तो आ, उसकी आपको एज पता करनी है, वो आप करेंगे रेडियो कार्बन डेटिंग से। रेडियो कार्बन डेटिंग में आप सी फोर्टीन कार्बन को यूज करते हैं। इसकी डी के जो एज होती है वो होती है five thousand years, five thousand years D के इसकी रेट होती है। इसमें आप पता करते हैं कि किसी ऑब्जेक्ट की एज कितनी है। अगर आपको कोई सिक्का मिलता है तो उसकी एज कितनी है ये आप कार्बन से डिटेक्ट करेंगे। कौन से? सी फोर्टीन कार्बन से आप किसी सिक्के की एज डिटेक्ट करेंगे। अगर आपको कोई टूल्स मिलता है तो आप उसकी कैसे पता करेंगे कि इसकी एज कितनी है, ये भी आप कार्बन डेटिंग से पता करते हैं। ओके, इंडस वैली सिविलाइजेशन को आप ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे केवल ब्रॉन्ज का यूज किया गया था। तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा सबसे ज़्यादा ब्रॉन्ज का यूज। अब ब्रॉन्ज का यूज होता है, लेकिन इनको पता ही नहीं है कि आयरन कोई मेटल है, स्टील कोई मेटल है, ये केवल यूज कर रहे हैं ब्रॉन्ज, इसीलिए आप इसे कहेंगे ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन, क्योंकि इन्होंने केवल ब्रॉन्ज को यूज किया है। जो आपको इंस्क्रिप्शंस देखने को मिलेंगे यहाँ पे, वो भी आपको ब्रॉन्ज पे ही, ब्रॉन्ज की जो प्लेटें हैं उन पे ही देखने को मिलेंगे। तो ब्रॉन्ज इंस्क्रिप्शंस भी आपको देखने को मिलेंगे। ये north western region of South Asia में फैला हुआ है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन जो आप देखेंगे, ये देखिए पूरा आपका फैला हुआ है नॉर्थ वेस्ट सिविलाइजेशन में। ओके, नॉर्थ वेस्ट रीजन में फैला हुआ है साउथ एशिया के। ये लास्ट करता है 3300 BCE to 1300 BCE, और इसका मैच्योर पीरियड आपको देखने को मिलेगा 2600 BCE to 1900 BCE। Okay, इसमें कोई कंफ्यूजन? नो। तो ये आपको याद रखना है, अगर ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन के बारे में अगर कोई क्वेश्चन आता है तो उसका मतलब इंडस सिविलाइजेशन ही है। ऐसे भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडस सिविलाइजेशन में किस मेटल को यूज किया जाता था। तो ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, इसमें कोई भी कंफ्यूजन आपको नहीं होनी चाहिए। ये आप देखेंगे ग्रेट बात है जो कि आपको हड़प्पा में देखने को मिलेगी। Okay, Indus valley civilization north western India में काफ़ी ज़्यादा फैली हुई है। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली हैं, पॉटरी, टूल्स, हाउसेस हैं वो सिस्टमेटिक तरीके से बने हुए हैं, स्ट्रीट बनी हुई है, सिटाडेल बना हुआ है सिटी में। ये सारी इंडस वैली सिविलाइजेशन में आपको बहुत अच्छे तरीके से चीज़ें देखने को मिलेंगी। फिर जो नॉर्थ गंगेटिक कल्चर है उसमें भी आपको हाउसेस देखने को मिलते हैं, पॉटरी देखने को मिलती है, टूल्स, वीपन्स, ये आपको देखने को मिलते हैं। अब ये देखिए आपको टूल्स दिख रहे हैं, ये, ये बहुत पुराने टूल्स हैं। तो ये क्या है, रिफाइन नहीं है ज़्यादा, थोड़े रफ टूल्स हैं। फिर धीरे धीरे देखिए रिफाइन होते जा रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए कितना रिफाइन हो गया। ये सारे हंटिंग में यूज कर में आते थे। ये देखिए कितने ज़्यादा रिफाइन है, ये हंटिंग में यूज आते हैं। ये तीर के आगे लगता है ऐसे, तो ये हंटिंग में यूज होता है। तो आपको पॉटरी देखने को मिलेगी, ये देखिए किस तरीके से पॉटरी मिलती है। ये आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन में। ये भी देखिए आप ग्रेट बात देखने को मिली है। ग्रेट बात बहुत साइटों में आपको देखने को मिलेगी। तो ये काफ़ी ज़्यादा मेन हो जाती है कि ग्रेट बाथ का बहुत ज़्यादा यूज किया जाता था वाटर स्टोर करने के लिए। ओके, फिर मेगालिथ साइट आपको देखने को मिलेगी साउथ इंडिया में। मेगालिथ का मतलब होता है, मेगा का मतलब होता है बड़ा, बहुत बड़ा। ओके, इसका मतलब होता है लार्ज, और लिथ का मतलब होता है पत्थर।
तो मेगालिथ कुछ नहीं, एक पत्थर की साइट है जो आपको पत्थर की साइट देखने को मिलेंगे। तो इसमें क्या है, आपको देखने को मिलेगा कि ये मेगालिथ जो साइट है इंडिया में, ये 3000 साल पहले की हैं, 3000 साल BCE, बिफोर क्राइस्ट ईरा या बीसी। तो ये 3000 साल यानी कि 3000 बीसी की हैं, तो कितनी साल हो गई, 5000 साल पुरानी। कितनी, 5000 साल पुरानी, क्योंकि जीसस क्राइस्ट के जन्म के बाद आपके जो 2000 साल हैं वो भी ऐड कर दिए जाएंगे 3000 में, इसलिए आपका ये 5000 साल पुरानी ये आपकी मेगालिथ साइट है इंडिया में। Megaliths are found in almost all part of southern India. ये आप देख रहे हैं जो भारत देश का ये मैप है, इसमें ये पूरा में मेगालिथ साइट फैली हुई है। मेगालिथ में आपको देखने को मिलेगा बरियल और post burial ritual. Post burial ritual भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा होते थे, यानी ये देखते थे लाइफ आफ्टर डेथ में भी ये बिलीव करते थे, लाइफ आफ्टर डेथ ये काफ़ी ज़्यादा बिलीव करते थे लाइफ आफ्टर डेथ में। फिर dead buried with their tools and weapons, जो भी इंसान को जलाया जाता था उस टाइम पे, जो व्यक्ति को जलाया जाता था उसके साथ टूल्स भी दिए रख दिए जाते थे उसके और वीपन्स भी। फिर जिस एरिया में उसको जलाया जाता था उसके आसपास पत्थर से एक बॉर्डर के लिए बॉर्डर बना दिया जाता था जिससे कि वो साइट सुरक्षित रहे। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे बरियल देखने को मिलेंगे। अब रिसेंट में जो फाइंडिंग हुई है उससे पता चला है आपका डेट है 5000 बीसी पुरानी है, लेकिन अभी हमें 3000 बीसी के टाइम से ही पढ़ना है। हालांकि ये कुछ टाइम बाद आपका लागू हो जाएगा। तो अगर ऐसा होता है तो हमारा ये फिर हो जाएगा 7000 साल पुराना हो जाएगी ये site. Okay, no confusion. Inscription देखेंगे अब हम। इंस्क्रिप्शंस यानी कि जो आपके इंस्क्रिप्शन है पिलर्स पे देखने को मिलेंगे, जो आपके रॉक पे देखने को मिलेंगे, ब्रॉन्ज प्लेट्स हैं, कॉपर प्लेट्स हैं, उन पे देखने को मिलेंगे। तो ये किस तरीके से हैं ये हम देखते हैं। स्टडी ऑफ इंस्क्रिप्शन कही जाती है एपिग्राफी। एपिग्राफी को कहा जाता है इंस्क्रिप्शन की study. Old writing in inscription ये कही जाएगी आपकी palaeography. Study of old writing inscription ये कही जाएगी आपकी पेलियोग्राफी। ये आपको याद करना है, दोनों टर्म्स ये आपको याद होनी चाहिए। फिर जो अर्लीस्ट इंस्क्रिप्शंस हैं वो आपको मिलते हैं थर्ड सेंचुरी बीसी में, जो कि मिले हैं हमें प्राकृत लैंग्वेज में। तो अर्लीस्ट इंस्क्रिप्शन हमें देखने को मिले हैं प्राकृत नॉलेज में, जो कि हमें थर्ड सेंचुरी बीसी के टाइम पे देखने को मिले हैं। यहाँ पे हड़प्पन सील्स भी देखने को मिली है इंडस वैली सिविलाइजेशन में, लेकिन इन सीलों पे जो लैंग्वेज लिखी गई है अभी तक ये डेसिफाइड नहीं की गई है। जिस दिन डेसिफाइड की जाएगी उस दिन हम इसके बारे में डिस्कस भी कर लेंगे। उस टाइम पे आपका सिलेबस 2 टाइम्स होने वाला है। अभी तक तो ये डेसिफाइड नहीं की गई है इस हड़प्पन जो लैंग्वेज है उस टाइम पे जो सील्स पे लैंग्वेज यूज की गई थी, लेकिन जिस दिन ये लैंग्वेज डेसिफाइड होती है उस दिन आपका सिलेबस 2 टाइम्स होने वाला है।
अब देखिए आप, आपको इस टाइम पे seals, pillars, rocks, copper plates और टेंपल वॉल्स पे आपको इंस्क्रिप्शन देखने को मिलेंगे। ये आप सील देख रहे हैं, यहाँ पे ये हाथी बना हुआ है और यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। हालांकि इसे हम डेसिफर नहीं कर पाए कि ये क्या लिखा हुआ है, लेकिन हर एक सील पे कुछ ना कुछ लिखा होता है, उसको डेसिफर करना है और उसके बारे में उसमें भी अभी चीज़ें चल रही हैं, डेसिफर करने की कोशिश चल रही है। तो ये हर एक सील पे आपको कुछ ना कुछ लिखा देखने को मिलेगा। फिर अशोकन और मौर्यन इंस्क्रिप्शन रॉक पिलर आपको देखने को मिलेंगे। इन पे बहुत ज़्यादा इंस्क्रिप्शन लिखे हुए हैं, बहुत ज़्यादा टेक्स्ट लिखा हुआ है और जब भी जो राजा आया उसने कुछ ना कुछ इस पे ऐड किया ही हुआ है। ऑलमोस्ट हर एक राजा के बारे में आपको इस पे चीज़ें देखने को मिलेंगी। फिर कॉपर प्लेट पे आपको देखने को मिलेंगे लैंड ग्रांट, यानी कि ये आप जो देख रहे हैं इस पे लैंड ग्रांट लिखे जाते थे। लैंड ग्रांट का मतलब है अगर किसी व्यक्ति को लैंड दी जाती है राजा के द्वारा या फिर रुपए दिए जाते हैं मंदिर को, रेवेन्यू दी जाती है, तो वो तो वह कब दी जाती है, किस टाइम पे दी जाती है, कैसे दी जाती है, ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा इस कॉपर प्लेट पे। ये सारे इंस्क्रिप्शन आपको कॉपर प्लेट पे देखने को मिलेंगे जिसमें कि आपको लैंड ग्रांट और रेवेन्यू के बारे में देखने को मिलेगा। ये देखिए आपको कॉपर प्लेट कितने अच्छे तरीके से रखी गई है। अब कॉपर प्लेट क्या होता है, कॉपर प्लेट बहुत टाइम बाद बेकार होती है। अभी तक ये रखी हुई है, ये बेकार नहीं होती, लेकिन पहले जो कागज़ या बर्च जो होती थी, जो पाम लीव्स होती थी, ये क्या है, इनकी हालत बेकार हो जाती है, ये सड़ जाती हैं। कुछ टाइम बाद अगर आप इनको छुओगे तो ये पूरी तरह टूट जाएंगी, बिखर जाएंगी। इसीलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इन्होंने इस चीज़ को भी अपनाया कि इन्होंने ब्रॉन्ज सॉरी इन्होंने कॉपर प्लेट पे भी चीज़ों को लिखा, जिससे कि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा टाइम तक चलीं। फिर आप देखेंगे न्यूमिस्मेटिक, फिर न्यूमिस्मेटिक के बारे में देखते हैं। न्यूमिस्मेटिक का मतलब होता है सिक्के, इसका मतलब ही होता है सिक्के। सिक्के में आप क्या देखेंगे, स्टडी ऑफ कॉइन्स को कहते हैं हम न्यूमिस्मेटिक। ये आप सिक्के देख रहे हैं, यहाँ पे देखिए किसी की पिक्चर है, ये राजा है या कौन है जो कि घुड़सवारी करते हुए इनकी पिक्चर बनी हुई है। ये कोई लेडी है बैठी हुई है सिंहासन पे। तो, तो सिक्कों पे आपको बहुत ज़्यादा पिक्चर्स देखने को मिलेंगी, जिससे कि आपको पता चलता है कि उस टाइम पे कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंस था किसका। तो सिक्कों से हमें बहुत सारी चीज़ें पता चलती हैं। स्टडी ऑफ कॉइन्स को आप कहते हैं न्यूमिस्मेटिक, ये आपको याद रखना है टर्म। मोस्ट फेमस कॉइन आपको मिलते हैं कुषाण पीरियड में, जो कि पोस्ट मौर्यन पीरियड तक चलते हैं। ये आपका टाइम है 200 BCE to 200 AD। तो इस टाइम पीरियड में आपको बहुत ज़्यादा कॉइन्स देखने को मिलेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस कॉइन्स हैं। फिर आपको कॉइन्स पे क्या-क्या देखने को मिलेगा, ये हमने देखा कि राजा की फ़ोटो देखने को मिलेगी, इमेजेस देखने को मिलेंगी, गॉड की इमेजेस देखने को मिलेंगी, कोरोनेशन की डेट देखने को मिलेगी, यानी कि जिस दिन राजा सिंहासन पे बैठता है उस टाइम की आपकी डेट देखने को मिलेगी सिक्कों पे कि इस टाइम पे ये राजा सिंहासन पे बैठे थे। रीन देखने को मिलेगा, यानी कि किस राजा ने किस तरीके से अपने राज्य को चलाया, उसकी उस हिसाब से इमेजेस देखने को मिलेंगी सिक्कों पे। फर्स्ट गोल्ड कॉइन आपको जो देखने को मिलता है वो मिलेगा आपको कुषाण पीरियड में, जो कि इंडो ग्रीक के टाइम का पीरियड है। ओके, फर्स्ट गोल्ड कॉइन अगर आपको मिलेगा वो किस टाइम का है, कुषाण पीरियड का। लेकिन मोस्ट गोल्ड कॉइन्स आपको देखने को मिलेंगे गुप्ता पीरियड में। अब इस टाइम पे कहते हैं बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी आ गई थी, क्योंकि इस टाइम पे ट्रेड एंड कॉमर्स बहुत ज़्यादा होने लगा था। ट्रेड एंड कॉमर्स बहुत ज़्यादा होने लगा था, जिससे कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी आ गई थी। ट्रेड से क्या होता है, कॉइन्स आप एक राजा के कॉइन्स एक राज्य से दूसरे कॉइन्स आप जाते हैं, ट्रेड होती है तो चीज़ें बदलेंगी, तो ये कॉइन्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं हिस्ट्री को बताने के लिए। तो आपको मोस्ट गोल्ड कॉइन्स देखने को मिलेंगे गुप्ता पीरियड में because of trade and commerce, ये आपको याद रखना है। फिर हम देखते हैं लिटरेरी सोर्सेस के बारे में। लिटरेरी सोर्सेस मतलब कि जो आपके टेक्स्ट हैं, टेक्स्ट लिटरेचर है, जो आपका साहित्य है, साहित्य किस तरीके से लिखा गया है। अगर किसी ने कोई बुक्स लिखी हैं तो वो किस बारे में लिखी हैं, क्या-क्या बताया है उस लिटरेरी सोर्सेस में देखेंगे। पहले क्या था, ओरल ट्रांसमिशन होता था नॉलेज का। ओरल ट्रांसमिशन का मतलब है किसी एक ने बताया दूसरे को, दूसरे ने बताया तीसरे को, तीसरे ने बताया चौथे को, ये बोल बोल के आगे बढ़ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि इन्होंने कुछ लिख दिया तो वो पढ़ लें, नहीं, ये बोल बोल के, अगर किसी ने किसी को कहानी सुनाई तो एक ने दूसरे को सुनाई, दूसरे ने तीसरे को सुनाई, तो एक ओरली आप ट्रांसमिट कर रहे हैं नॉलेज, तो ओरली आप ट्रांसमिट कर रहे हैं नॉलेज, समझ गए आप। ये सारी ओरली चल रही थी नॉलेज, पूरी ओरली ट्रांसमिट हो रही थी। लेकिन बाद में क्या होता है, अराउंड फोर्थ सेंचुरी के आसपास आपको देखने को मिलेगा कि टेक्स्ट लिखे गए, जो टेक्स्ट हैं वो लिखे गए बर्च पे और पाम लीव्स पे। अब ये बर्च और पाम लीव्स ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग तो नहीं होती, लेकिन उस टाइम पे यही था, तो इन्हीं पे इन्होंने टेक्स्ट लिखना शुरू किया। हालांकि कुछ टेक्स्ट आपको मिलेंगे अभी बहुत अच्छे से संजो के रखे गए हैं, लेकिन इनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। अगर आप इन्हें छुएंगे भी तो ये टूट जाएंगे, बिखर जाएंगे। लेकिन फिर भी हमारे पास ये सारी चीज़ें अभी भी संजो के रखी हुई हैं हमने। ओके, रिलीजियस सोर्सेस में हम देखेंगे कि हिंदू धर्म में सबसे पहले यूज की गई संस्कृत भाषा, संस्कृत भाषा यूज की गई, जो कि वेदास लिखे गए, जिसमें कि रामायण लिखी गई, महाभारत लिखी गई, पुराण लिखे गए, अरण्यकाज लिखे गए, ये सब लिखे गए आपके संस्कृत भाषा में। ये हिंदू धर्म में हुआ। बुद्धिज्म में आपको देखने को मिलेगी पाली लैंग्वेज, जिसमें कि लिखे गए पिटक्स लिखे गए, अभिधम्म पिटक, सुत्त पिटक, विनय पिटक और जतक की टेल्स भी, यानी कि जतक की कहानियां भी आपको देखने को मिलेंगी बुद्धिज्म धर्म में। ओके, बुद्ध धर्म में ये आपको देखने को मिलेंगी। जैन लिटरेचर में प्राकृत भाषा को यूज किया गया। इसमें आपको भगवती सूत्र, ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक हो जाती है, इंपॉर्टेंट बुक है ये काफ़ी ज़्यादा, ये आप इसमें आपको देखने को मिलेंगे 16 महाजनपद के बारे में। ये बुक में बताया गया है जो 16 महाजनपद थे भारत देश के, वो किस कौन-कौन थे, कहाँ पे थे, ये इनके बारे में डिटेल में आपको देखने को मिलेगा भगवती सूत्र में। तो ये जैन लिटरेचर की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक हो जाती है। तो हमने देखा कि हिंदू धर्म में क्या है, संस्कृत भाषा में लिखे गए वेद, रामायण, महाभारत, पुराण, अरण्यकाज। बुद्ध धर्म में लिखे गए पाली लैंग्वेज में पिटक, जतक टेल्स। जैन लिटरेचर लिखी गई प्राकृत लैंग्वेज में, जिसमें कि आपकी भगवती सूत्र बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक मानी गई है। नॉन रिलीजियस सोर्सेस हम देखेंगे। नॉन रिलीजियस सोर्सेस कौन कौन से हैं? लॉ बुक्स देखने को मिलेंगी आपको, जैसे कि धर्म सूत्र हैं, स्मृति है। स्मृति में आपकी सबसे फेमस जो स्मृति है वो है मनुस्मृति। इसमें आपको रूल्स देखने को मिलेंगे, रूल्स, ड्यूटीज़, राजा की क्या ड्यूटी है, क्या रूल्स होने चाहिए राजा के लिए, हस्बैंड की क्या ड्यूटी होती है, वाइफ की क्या ड्यूटी होती है। तो ये सारी चीज़ें आपको मनुस्मृति में देखने को मिलेंगी। अब ये जो कंपाइल्ड किए गए हैं नॉन रिलीजियस सोर्सेस, ये कोई एक दो साल में नहीं किए गए, इनको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा है कंपाइल करने के लिए। ऑलमोस्ट इसमें लगा है एक हज़ार साल, एक हज़ार साल में ये कंपाइल किए गए हैं। तो ये एक दो दिन का काम नहीं है, एक दो साल का भी काम नहीं है, हजारों साल लगे हैं इन्हें कंपाइल करने में। लॉज गवर्निंग द सोसाइटी, अब किन तरीके से क्या-क्या लॉज थे सोसाइटी में उस टाइम पे कि ये ये लॉज होंगे, इन तरीके से सोसाइटी में काम होंगे, वो भी आपको नॉन रिलीजियस सोर्सेस में देखने को मिलते हैं। Rules and duties for the king as well as people, ये हमने देखा कि राजा के लिए क्या-क्या रूल्स होने चाहिए, क्या-क्या ड्यूटीज हैं राजा की, लोगों की क्या-क्या, लोगों के लिए क्या-क्या रूल्स होने चाहिए, क्या-क्या ड्यूटीज हैं उनकी, ये भी, ये भी हमें नॉन रिलीजियस सोर्सेस में देखने को मिला है। ओके, फिर कुछ फेमस नॉन रिलीजियस सोर्सेस हैं जो कि बुक्स हैं, वो हम देख लेते हैं। कुछ बुक्स हैं जो लिखी गई हैं, किन के द्वारा लिखी गई हैं ये हम देख लेते हैं। अर्थशास्त्र लिखी गई है कौटिल्य के द्वारा, मुद्र राक्षसा लिखी गई है विशाखा दत्त के द्वारा, हर्षचरिता लिखी गई है बाणभट्ट के द्वारा, राजतरंगिणी जिसमें कि जे एंड के जम्मू और कश्मीर के बारे में लिखा गया है, ये लिखी गई है कल्हाना के द्वारा, मालविका अग्निमित्रम लिखी गई है काली कालिदास के द्वारा, कविराज मार्ग लिखी गई है अमोघ वर्ष के द्वारा, अमरकोश लिखी गई है अमर सिम्हा के द्वारा और अष्टाध्यायी ये लिखी गई है पाणिनि के द्वारा। ये सारी बुक्स के बारे में तो आपको पता ही होना चाहिए, बुक्स, बुक्स के नाम और राइटर आपको पता होने चाहिए। ये सारी चीज़ें आपको, ये सारी बुक्स आपको याद होनी चाहिए। आगे डिटेल में हम देखेंगे कि कौन सी बुक्स में क्या लिखा गया है, ये हम आगे डिटेल में कवर करेंगे।
फिर फॉरेन अकाउंट्स देखते हैं। फॉरेन अकाउंट्स का मतलब है जो ट्रैवलर थे बाहर के देशों के, विदेश से जो ट्रैवलर आते थे वो इंडिया आते थे। तो जो ट्रैवलर हैं बाहर से आए, इंडिया आए, इंडिया में उन्होंने साल दो साल, एक दो साल रहे, यहाँ पे उन्होंने, उन्होंने चीज़ें देखी कि इंडिया में किस तरीके से चीज़ें हैं। जब वो वापस लौटे तो उन्होंने वहाँ पे कोई अगर बुक लिखी तो उसके बारे में इंडिया का जिक्र किया। उन बुक्स में हमें देखने को मिला कि अगर इस टाइम पे कोई ट्रैवलर आया तो उसने क्या देखा, और ये अगर उसने कुछ देखा और हमें कोई लिंक मिलती है तो ये हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाती है किसी भी चीज़ को, किसी भी मिसिंग लिंक को पता करने के लिए। तो फॉरेन अकाउंट्स भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, क्योंकि इन्होंने बहुत ज़्यादा बुक्स लिखी हैं, जैसे कि, अ, ह्यूएन सांग देखेंगे आप, फायान देखेंगे, इब्न बतूता देखेंगे, इन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी हुई हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती हैं हमारी हिस्ट्री को समझने के लिए। तो ये बहुत ज़्यादा लिंक हमें देती हैं। तो ट्रैवलर, रिलीजियस स्कॉलर्स, इन्होंने बहुत सारे अकाउंट लिखे हुए हैं। मेगास्थनीज ने मौर्यन टाइम पे एक बुक लिखी जिसका नाम है इंडिका। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है, इसके बारे में हम देखेंगे कि क्या-क्या लिखा हुआ है, लेकिन ये आपको बुक याद रखनी है, इंडिका लिखी मेगास्थनीज ने। पेरिप्लस ऑफ इथारियन सी, ये ग्रीक के टाइम पे लिखी गई। फायान, ये गुप्ता पीरियड के टाइम पे आए और इन्होंने काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे देखी और लिखी। ह्वानसांग आए हर्षवर्धन के टाइम पे। अल बरूनी ने लिखी ये तारीख अल हिंद, ये आपको याद रखनी है, ये बुक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हिस्ट्री में, ये बुक आपको याद रखनी है, तारीख अल हिंद, अल बिरूनी ने ये किताब लिखी हुई है, तारीख अल हिंद, ये आपको याद रखना है। इब्न बतूता तुगलक के टाइम पे आया, इसने रेहला बुक लिखी। रेहला बुक किसने लिखी? इब्न बतूता ने। किस टाइम पे? तुगलक वंश के टाइम पे। ओके, तुगलक वंश के टाइम पे इसने ये रेहला बुक लिखी है। तो ये देखिए हमने फॉरेन अकाउंट्स। सो आज की वीडियो में हमने देखा कि Chronology आप किस तरीके से देखते हैं हिस्ट्री की, और हमने देखे सोर्सेस, हिस्ट्री के सोर्सेस देखे। सो ये था हमारा लेक्चर फर्स्ट। आगे की वीडियो में हम करेंगे प्री हिस्ट्री के बारे में, प्री हिस्ट्री के बारे में हम चीज़ें कवर करेंगे। इसमें देखा हमने Chronology और सोर्सेस के बारे में। So thank you for watching this video.